हेलो गाइस, कैसे हैं आप? तो गाइस, एक हमारे सब्सक्राइबर जो कि गुजरात में हैं, उन्होंने हमें ये पार्सल भेजा है। देख लीजिए, ये गुजरात से ये मेहुल जी है, इन्होंने भेजा है और इसमें मोबाइल है हमारा रेडमी का नोट टेन। तो गाइस, इसमें प्रॉब्लम हमने जब उनसे बात की तो उनका कहना ये है कि पहले बंद हो गया था, फिर इन्होंने फिर उन्होंने ये दिखवाया किसी लोकल शॉप पे, वहीं पे। तो इसमें प्रॉब्लम समझ में नहीं वो ठीक से इनको मतलब आंसर नहीं दिया गया, इसमें किस तरह से रिपेयरिंग होगी, मतलब सेटिस्फेक्शन जवाब उनको नहीं मिल पाया। तो उन्होंने हम हमसे कांटेक्ट किया और फिर हमने उन्हें विश्वास दिलाया कि ये हो जाएगा। वैसे इसका कॉपी फोल्डर लगा हुआ है, देख सकते हैं आप, ये फोल्डर भी निकल रहा है हल्का सा शायद इसमें, ये देखिए। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, अभी हम इसको ऑन करेंगे तब पता चल जाएगा। देखते हैं हम इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसमें क्या काम किया गया है या नहीं किया गया है, क्योंकि इसको ओपन करने के बाद ही हमको कुछ पता चलेगा। इसमें स्क्रूज़ वगैरह भी प्रॉपर लगे नहीं हैं। तो गाइस, बोर्ड को छेड़ा तो गया है पर इतना नहीं, पर इसके कैमरे वगैरह पे ज़्यादा डैमेज हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे इसके लेंस आप देख सकते हैं सभी इन पे एक तरह का कार्बन टाइप आ चुका है, जिसमें लेंस तो ख़राब ही हो चुके हैं कैमरे के। ये वाला बिल्कुल ठीक है। और सीपीयू का जो हाल है, इसको देखा जाए तो अभी किसी ने रिपेयर मतलब आसपास की ग्लू कट तो नहीं की गई है, पर जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ कि इसमें हल्का सा पेस्ट बाहर है यहाँ से, आप देखिए यहाँ से, मतलब इसको हिट करने की कोशिश की गई है। और यहाँ पे हमको कुछ पार्टिकल्स मिल रहे हैं जो कि जब बॉल रिबॉल करते हैं उस समय, पर इस पे रिबॉल करा हुआ नहीं है, देख सकते हैं आप, इसको काटा नहीं गया है, लेकिन यहाँ से हल्का सा पेस्ट ज़रूर बाहर है गाइस, क्योंकि इसको हिट कर दिया गया है। हम ई एम एम सी देख लेते हैं, ई एम एम सी में भी ऐसा कुछ नज़र तो नहीं आ रहा है गाइस इसको। अब हम कंटिन्यू चेक कर, कंटिन्यूटी मतलब इसकी पूरी चेक करेंगे एक के बाद एक चीज़ें। तो सबसे पहले इसका हम एम्पियर वगैरह चेक करेंगे और कंप्यूटर से चेक करेंगे कि क्वालकॉम पोर्ट बन रहा है या क्या बन रहा है, क्योंकि इसका सीपीयू तो ज़रूर हिट किया गया है क्योंकि वो साफ साफ दिख रहा है। तो हम सबसे पहले एम्पियर चेक कर लेते हैं इसका।
तो यहाँ पे कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है, पर हम जो हमारी एम्पियर मशीन है उसको देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे सीपीयू बूटिंग होने की कोशिश कर रहा है, पर हो नहीं रहा है। तो अब इसको एक बार हम कंप्यूटर पर चेक करेंगे। यहाँ हमें क्वालकॉम मोड को चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं डिवाइस मैनेजर ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि ये भी हमको एक मोटा-मोटा संकेत मिल जाता है कि हाँ आपके फ़ोन में प्रॉब्लम क्या हो सकती है। तो यहाँ मैं मेरे अपने कंप्यूटर की केबल लगा रहा हूँ, बिना ईडीएल के हम चेक कर रहे हैं, पर यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा है। अब मैं इसका टेस्ट पॉइंट है जो उसको शॉर्ट करके देख लेते हैं। तो गाइस इसके ईडीएल टेस्ट पॉइंट यहाँ पर हैं, तो मैं इसकी केबल लगाऊंगा और मैं इसको चेक करूंगा। ये मैंने यहाँ केबल लगाई है और यहाँ ईडीएल शॉर्ट करें। तो गाइस इसका कुछ भी हमको रिस्पॉन्स मिल नहीं रहा है, नहीं तो आ जाना चाहिए, पर किसी भी तरह का रिस्पॉन्स इसमें नहीं मिल रहा है। तो गाइस इस कंडीशन में कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें चेक कर लेना चाहिए। तो सबसे पहले तो देखिए एम्पियर ले रहा है, मतलब पावर आईसी में इसका जो है करंट तो पहुंच रहा है, लेकिन आगे बूट नहीं हो रहा है। तो हम जो है इसकी पावर आईसी जो है यहाँ लगी है, उसके कुछ जो है टेस्टिंग करेंगे कुछ पावर के। एकदम मैंने कई बार बताया कि सीपीयू पे काम नहीं करना। देखिए गाइस यहाँ पे भी किसी ने काम किया हुआ है, मैंने कहा ना आपको कि कुछ ना कुछ तो किया है। देखिए पावर आईसी को यहाँ पे छेड़ा गया है, देखिए आप। तो अब हम देखते हैं कि पावर आईसी को भी रिवॉल्व किया गया है, काफ़ी पेस्ट इस पे लगा हुआ है। अब गाइस सबसे पहले हम इसकी क्लीनिंग करेंगे और हम माइक्रोस्कोप से इसको चेक करेंगे कि क्या किया गया है इसमें। तो सबसे पहले तो इसके कैमरे से सबसे पहले फ्री कर लेते हैं इसको हम।
तो दोस्तों सबसे पहले हम जो है पावर आईसी और सीपीयू की वर्किंग को समझेंगे, क्योंकि सीपीयू को जो एक्टिवेट होने के लिए जो वोल्टेजेस चाहिए रहते हैं वो देखिए मेन मेन वोल्टेजेस यहाँ से बताए गए हैं। ये वोल्टेजेस शो ये करते हैं कि सीपीयू वर्किंग में है या नहीं। यदि आपको कंफर्म करना हो तो आप इस तरह से वोल्टेजेस चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम पावर आईसी को चेक करेंगे, उसके द्वारा जो पावर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है उसकी एक एक लाइनों को हम चेक करेंगे। तो देखिए हम किस तरह से चेक करते हैं, क्योंकि इसके 11 पेजेस हैं दोस्तों, तो वो सब अलग अलग सेंस लाइनें हो सकती है, चार्जिंग का सिस्टम अलग है, लेकिन अभी सिर्फ हम पावर आईसी की वर्किंग को समझ रहे हैं जो यहाँ पे हमको लग रही है कि ख़राब है। तो इस तरह से आप कंपोनेंट कॉपी करके लेआउट में डाल करके उनकी पोजीशन पर जा करके इस तरह से कैपेसिटर्स को चेक करें और यहाँ पे वोल्टेज कनेक्शन कनेक्शन को बिल्कुल आप कंफर्म करें कि वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। यदि पावर आईसी गाइस यदि चालू नहीं होगी, वर्किंग नहीं करेगी, तो आपको ऐसा लगेगा कि सीपीयू प्रॉब्लम है। पर यदि पावर आईसी ख़राब हो गई तो आपको पावर आईसी पे पहले कंफर्म करना ज़रूरी है, नहीं तो होगा ये कि आप सीपीयू पे काम कर देंगे और निकली समस्या पावर आईसी से होती है। तो ये इसका मॉडल है और एक के बाद एक जो लाइनें हैं आप देख सकते हैं 1.8 हो गई, 2.0, बहुत सारी ऐसी लाइनें हैं। इनको क्या करेंगे, जो भी इनके कनेक्शन के बीच में कैपेसिटर आता हो या फिर रजिस्टर आता हो, इन सभी की आईसी सॉरी कंडेंसर या कैपेसिटर्स जहाँ पे लगे हैं उनको कॉपी करेंगे और लेआउट में जाके पेस्ट करेंगे। दूसरी बात, इसका हार्डवेयर जो सॉल्यूशन यहाँ पे दिया गया है ये सिर्फ चार्जिंग के लिए दिया गया है। देखिए आप ध्यान से, तो आपको चार्जिंग का भी पूरा चेक करना है। यदि चार्जिंग का सीक्वेंस ठीक नहीं है तो आपका जो है फ़ोन चालू नहीं होगा दोस्तों। इसमें ये भी एक प्रॉब्लम मैंने देखी है। तो देखिए स्कीमेटिक और जो हार्डवेयर है इनको समझना थोड़ा सा पड़ता है दोस्तों। यहाँ पे पूरी चीज़ें यहाँ नहीं बता सकता मैं, सिंपली आपको एक एक चीज़ें जहाँ जहाँ मैंने चेक की है मैं एक साथ ही पूरा आपको बता रहा हूँ, जो अब आगे जाके हम चेक करेंगे। तो गाइस इसी तरह से वन बाय वन देखिए मैंने इस तरह से इसके वोल्टेजेस चेक किए हैं, आगे वीडियो में आपको बताऊंगा। इसी तरह से जैसे कैपेसिटर पे हम कॉपी करते हैं, लेआउट में जाके पेस्ट करना है और इसकी लोकेशन हमको मिल जाएगी और यहाँ पे हमको वोल्टेजेस चेक करना है। बहुत ही सिंपल है, आप आगे देखिए। इसी तरह से मैंने पूरी आईसी को वेरीफाई किया है।
गाइस अब इसके हम वोल्टेजेस चेक करेंगे तो इसके लिए आप जो है इस तरह से चार्जिंग को लगा लीजिएगा। अब जो है हम इसके वोल्टेजेस चेक करेंगे जहां हमको बताया गया है हमारे स्कीमेटिक के हिसाब से। तो सबसे पहले हम जो है एक छोटे से कैपेसिटर पे चेक करेंगे क्या 1.8 आ रहा है। दोस्तों यही बात है कि यदि 1.8 की जो सप्लाई बन रही है सबसे पहले वी आर जी, तो ये आपको अच्छा संकेत है कि आपकी आईसी वर्किंग में है। तो ठीक है दोस्तों, एक हमको पता चल गई है। अब जो है हम नॉर्मल नॉर्मल सारी जगह भी यदि हम कैपेसिटर से चेक करें, हम कॉइलों को भी चेक करेंगे तो देखिए आपको वोल्टेजेस वगैरह सब जगह मिलना चाहिए। तो बिल्कुल ये यदि हम स्कीमेटिक में देखेंगे, मैं आपको अभी बताऊंगा स्कीमेटिक के बाद जो नॉर्मली हमको वोल्टेजेस चेक करना होते हैं, देखिए वो सभी मिल रहे हैं। जो हमको कॉइलों में मिलना चाहिए। 1.8 एक ऐसी सप्लाई है जो कि बहुत मतलब बहुत ज़रूरी सप्लाई है, तो यहाँ पे हमको मिल रहा है। यहाँ पे हमारी जो चार्जिंग का इन है तो वो भी यहाँ पे हमको मिल रहा है 5 वाट। तो ये संकेत ये है कि यहाँ से जो सप्लाई जा रही है वो बिल्कुल ओके है, ठीक है। तो हम यहाँ पे छोटे-छोटे जितने भी कंपोनेंट है आसपास के, इन पे सब पे एक बार चेक ज़रूर कर लेंगे, कैपेसिटर वगैरह पर, तो ये हमको कंफर्म होता जाएगा। तो इसी तरह से हम स्कीमेटिक पे कॉपी कर करके लोकेशन देख देख के हम इस तरह से चेक कर लेते हैं। एक सीपीयू को वोल्ट मतलब सीपीयू के वोल्ट यहाँ भी होते हैं, यदि यहाँ पे कंफर्म वोल्टेजेस आ रहे हैं। देखिए मैं आपको स्कीमेटिक एक बार इसका हार्डवेयर सॉल्यूशन बता देता हूँ, जहाँ सीपीयू को हम चेक कर सकते हैं, तो उससे भी हमको एक कंफर्म कंफर्मेशन मिलता है कि सीपीयू वर्किंग में है। अभी फ़िलहाल इसमें हम यहाँ पर थोड़ा सा यदि हम, जैसा कि मैंने कहा था आपको कि इस पर किसी ने हीटअप कर किया है, मैं भी मैं आपको इस तरह से तो नहीं बता सकता, मेरे पास थर्मल कैमरा तो नहीं है, पर ये हल्का सा बिल्कुल माइनर सा सीपीयू गर्म हो रहा है और ये होना नहीं चाहिए। ये हल्का सा हीटअप कर रहा है, हो सकता है अंदर के बॉल्स जो हैं उसके आपस में मिल गए हों। तो ठीक है, एक और हम, मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ सीपीयू की वर्किंग चेक करने का, वो भी आप देखिए। तो गाइस हमने तीन चीज़ देखी है, तो इस तरह से आप चेक करेंगे आपको समझ में धीरे धीरे आ जाएगा। सबसे पहले जो है हम कैपेसिटर पे यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे, यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, मतलब पावर आईसी से यहाँ पे जा रहा है, हमारा सीपीयू ही है जो वर्किंग नहीं कर रहा है। यदि यहाँ वोल्टेज आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ वोल्टेज हमारा जो है इंटर हो रहा है। यदि इसमें कुछ शॉर्टिंग होती यहाँ पे सीपीयू से तो यहाँ पे हमको फॉल्ट मिलता और पूरी आईसी का जो वर्किंग है पूरा ही ठप पड़ जाता। लेकिन अभी यहाँ पे हमारा जो है वोल्टेज इसमें इंटर हो रहा है, आप देख सकते हैं 3 वोल्ट। अब यहाँ पे भी हम चेक कर सकते हैं, पर इसको ओपन करना पड़ेगा, इतने से ही हम कंफर्म हो जाते हैं। अभी हमने देखी 1.8 की जो हमको वी आर जी की लाइन तो मिल रही है, वही एक चीज़ यहाँ पे वी आई ओ की भी लाइन है। यहाँ पे इतना सा छोटा सा कट करके बस हमको ये देखना होगा कि वी आई ओ की लाइन भी यहाँ पे ओके है या नहीं, ये भी चेक करते हैं।
तो गाइस देखिए यहाँ पे वी आई ओ की लाइन भी बिल्कुल ओके है। इसका मतलब ये है कि पावर आईसी बिल्कुल वर्किंग में है। हमको काम करना है तो सीपीयू पे काम करना है। हो सकता है किसी ने हीट करने की कोशिश की है पर पावर आईसी को छेड़ा ज़्यादा नहीं गया है, ये अच्छी बात है। तो जो है मैंने पहले भी बताया थी आपको सीपीयू निकालने में दिक्कत होती है इस कैपर डालने में, तो सबसे अच्छी जगह यही है। इसको थोड़ा सा हम कट कर लेंगे, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब गाइस सबसे पहले हम जो है आसपास का ग्लू कट करेंगे, फिर उसके बाद हम जो हमारे टूल हैं जो स्केपर है उसको डालेंगे। तो ये हल्का सा थोड़ा सा मैंने मोड़ लिया है ताकि उठाने में आसानी हो, और कब कितने टेम्परेचर पे निकालना है ये अच्छे से आपको बता चुका हूँ, फिर भी मैं बता देता हूँ। अभी जो हम ग्लू कटिंग करेंगे वो 280 पे करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जो है हम जब आईसी इसकी निकालेंगे, अ, मतलब सीपीयू निकालेंगे, उसकी हीट कितनी होगी आपको पता है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा वैसे तो। तो हम सबसे पहले भी क्या कर रहे हैं कि एकदम आपको ग्लू भी कट नहीं करना चाहिए, सबसे पहले इसको थोड़ा सा वार्म अप कर लेना चाहिए ताकि अच्छे से ये गर्म हो जाए और ग्लू इसकी नरम हो जाए। ये देखिए बिल्कुल आसानी से आपका कट होगा, कोई मेहनत नहीं करनी और ज़्यादा आपको प्रेशर लगाकर भी कट नहीं करना है, नहीं तो सीपीयू में जाती हुई ट्रैक डैमेज हो जाएगी और आपका बेवजह का काम और बढ़ जाएगा। आप इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। ये देखिए बिल्कुल आसानी से ग्लू कट रहा है, कोई मुझे परेशानी नहीं हो रही है। यहाँ पे एक रजिस्टर लगा होता है, इसका भी आपको ध्यान रखना है कि उस पर आपको स्क्रैच नहीं करना है। यदि आप स्क्रैच करेंगे और वो रजिस्टर यदि टूट गया तो आपको दिक्कत होगी। देखिए मैंने जैसा कहा था कि इसको सीपीयू को हीट किया गया है, क्योंकि इसमें हीट लगते ही अंदर से इसका जो लिक्विड है वो बाहर आ रहा है सीपीयू का। इस पर पेस्ट लगा करके हीट किया गया है, जिसकी वजह से जहाँ से सीपीयू पंचर हुआ होगा तो वहाँ से जो है पेस्ट अंदर चला गया है और यहीं से पेस्ट निकल रहा है। देखिए आप, तो ये वही होता है कि हमको जब नॉलेज नहीं रहता है और हम बेवजह काम करते हैं तो इसके कारण इस तरह की समस्या हो जाती है।
तो हमने ग्लू इसका कट किया है, थोड़ा सा हम इसकी सफाई करेंगे। गाइस हमने क्लीन कर लिया है। अब फाइनली इसको सीपीयू को निकालना है। तो सीपीयू किस तरह से रिमूव होगा आपको पता है, कई बार बता चुका हूँ। और ये हम ये वाला छोटा स्केपर है, एकदम हमको फोर्स एंट्री मतलब फोर्स नहीं डालना है, फोर्स तरीके से इसको एंटर नहीं करना है। तो आपको किस तरह से करना है ये आप देखिए। अब जो हीट हम कर रहे हैं यूज़ वो है 370 और एयर जो है हमारी वो रखेंगे हम इस पर 45। हम ईएमएमसी को कवर कर लेंगे ताकि दिक्कत ना हो। यदि ईएमएमसी माइक्रोन का लगा है तो उसको एक्स्ट्रा कवरिंग की ज़रूरत होती है। सैमसंग हो या हाइनिक्स हो तो उसमें इतना वो नहीं हो होता है, क्योंकि जो ईएमएमसी चिप होता है जिसका सपोर्ट होता है माइक्रोन का, वो काफ़ी ज़्यादा लो हीट पर काम करता है। ये देखिए बिल्कुल आसानी से इसमें जाएगा और इसकी हीट जो है वो सभी कोनों में लगनी चाहिए, नहीं तो वहाँ से आपके ट्रैक उखड़ जाएंगे यदि आपने प्रॉपर हीट नहीं डाली तो। देखिए बिल्कुल हल्के से, ये देखिए गाइस, बहुत आसान तरीका है। जब इंटर कर दें और आप थोड़ा सा नीचे से प्रेशर करेंगे बिल्कुल हल्का सा, और आप हीट चलाते रहेंगे तो अपने आप पूरी तरह से वो सीपीयू निकल जाएगा। जल्दी करेंगे आपकी प्रिंट डैमेज हो जाएगी, चाहे हो सकता है सीपीयू से डैमेज हो जाए या अधिकतर हो सकता है बोर्ड से डैमेज हो जाए। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं। देखिए हम भी शुरू में काम करते थे तो हमसे भी गलतियाँ होती थी, फिर देख थोड़ा थोड़ा अपने आप में इम्प्रूवमेंट जैसे जैसे हमें में आया है, फिर उसके बाद हमने इस तरह से काम अपना और अच्छे से करने लगे। तो आप भी करिए, अब बाकी काम आप देखिए।
तो गाइस सीपीयू बिल्कुल रिवॉल्व हो चुका है, वो बिल्कुल तैयार है लगने के लिए। तो सबसे पहले जो है हम इसको थोड़ा सा एक बार क्लीन कर लेते हैं।
तो दोस्तों थोड़ा सा हम बोर्ड को ठंडा होने देते हैं, क्योंकि एकदम तो हम यूज़ नहीं कर सकते। काफ़ी गर्म है, एकदम रूम टेम्परेचर के हिसाब का हो जाए उसके बाद ही चेक करना ठीक रहता है। हमारा सीपीयू बिल्कुल प्रॉपर लग चुका है। थोड़ा राइट साइड से जब आप इसको हीट करें तब इसको थोड़ा सा पेस्ट ज़रूर डालें, क्योंकि क्या होता है कि वो बिल्कुल आसपास से भी बिल्कुल परफेक्टली जो बॉल्स जहाँ छूट जाता है पेस्ट वहाँ जा कर के फिक्स हो जाता है। सीपीयू का भी अच्छा से लग चुका है। आई होप कि चालू हो जाना चाहिए। ठीक है, इतना हीट काफ़ी है, हम चेक कर लेते हैं इसको। ये उन्हीं का डिस्प्ले है, उन्हीं के डिस्प्ले पे हम चेक कर लेंगे। और ये देखिए उन्हीं का बोर्ड है, हमने कुछ भी नहीं छेड़ा, आपके सामने सब कटिंग की थी इसकी मैंने बोर्ड की। स्विच भी नहीं है इसमें, देखिए स्विच यहाँ पे निकला हुआ है। और ये देखिए गाइस, फाइनली हमारा फ़ोन चालू हो गया है। तो देखते हैं आगे बढ़ जाना चाहिए इसको, और फिर इसको हम चेक करेंगे। हमारे कस्टमर भी खुश होंगे, उनका डेटा वगैरह भी है इसमें। देखिए आगे भी बढ़ चुका है।
और ये देखिए गाइस, फाइनली ये पूरी तरह से ओके हो चुका है। देखिए यहाँ हम पत्ता जो है इसका लगा लेते हैं चार्जिंग का, और चार्जिंग भी इसकी हम चेक कर लेते हैं। तो ये इसका सीसी फ्लेक्स का पत्ता है, यहाँ हम इसको चेक कर लेते हैं। और गाइस ये चार्जिंग भी हो रहा है, देख सकते हैं आप, चार्जिंग हो रहा है। और एम्पियर हम देखते हैं, एम्पियर पे एक नज़र हम डाल लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, ये भी प्रॉपर अच्छे से एम्पियर ले रहा है, ये भी फुल चार्ज है। एक मिनट इसको निकाल के वापस लगाता हूँ, क्योंकि इसका सॉकेट का पत्ता भी जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब है। ये देखिए यहाँ पे क्विक चार्ज नहीं ले रहा है ये। ये देखिए एम्पियर भी ठीक ले रहा है। थोड़ी सी चार्जिंग पिन का भी प्रॉब्लम है। तो गाइस जो चार्जिंग का इशू आ रहा है, देखिए इसको मैं <clears throat> बता देता हूँ। चार्जिंग का जो प्रॉब्लम है वो हमारा जो यहाँ का पत्ता है इनका थोड़ा आप देख सकते हैं अच्छी कंडीशन में नहीं है। तो हमारे पास एक सेम फ़ोन का बहुत अच्छी कंडीशन का पत्ता है, तो यहाँ हम लगा के कंफर्म करेंगे, क्योंकि हमारे कस्टमर जो है बहुत दूर से हैं और हम नहीं चाहते कि कुछ प्रॉब्लम हमारी तरफ से रह जाए कि वो फिर उनको अच्छा ना लगे। तो ये देखिए मैं लगाकर आपको क्विक चार्जिंग भी चेक करा देता हूँ इसकी। ये देखिए गाइस फास्ट चार्जिंग लिखा हुआ आ रहा है और इसमें जो एम्पियर है वो भी अच्छे से काम कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं गाइस नाइन वाट से चार्ज हो रहा है और वन पॉइंट नाइन एम्पियर ले रहा है। तो ये हमारा फ़ोन बिल्कुल सही हो गया है। तो ये हमारा फ़ोन ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल कंफर्म हमारा फ़ोन ओके हो चुका है। तो अभी हम कस्टमर से बात करेंगे जो एक्स्ट्रा खर्चे हैं उसके बारे में। बाकी फ़ोन हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? आई होप कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और आगे भी हमारे इसी तरह के वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप भी चाहते हैं मुझसे रिपेयरिंग कराना तो गाइज़ आप मुझे कोरियर कर सकते हैं। मैंने एड्रेस आपको व्हाट्सएप पे कर दूंगा, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी मैं आपको मेंशन कर रहा हूँ। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.